गाइज, यह है होंडा की unicorn B S six phase two latest two thousand twenty four model और ये एक सौ साठ सीसी की होंडा कंपनी की एक काफी नीट एंड क्लीन बाइक है, जिसमें बहुत ज्यादा स्पोर्टी लुक तो आपको नहीं मिलता है, बट लोगों को इसका ये लुक काफी ज्यादा पसंद आता है। और अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो ये बाइक काफी अच्छा परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देती है। टोटल चार कलर वेरिएंट आपको इस बाइक में मिल जाता है, यानी unicorn one sixty में आपको चार कलर वेरिएंट मिलेंगे, जिसमें आपको ब्लैक, रेड, मैट ग्रे और ब्लू कलर वेरिएंट, ये चार कलर वेरिएंट मिलते हैं। तो ये स्क्रीन पे आप इसका matte axis grey metallic colour variant देख पा रहे होंगे। और अगर प्राइस की बात करें तो इसकी जो प्राइस है वो भी काफी अफोर्डेबल है। एक सौ साठ सीसी की अदर ब्रांड की बाइक्स की अपेक्षा इसकी प्राइस आपको काफी चीप देखने को मिलती है। वन लाख टेन थाउजेंड रुपए इसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको मिल जाएगी और कंप्लीट ऑन रोड प्राइस आपको one lakh thirty five thousand to one lakh thirty six thousand rupees, एक लाख पैंतीस से एक लाख छत्तीस हजार रुपए के बीच में कंप्लीट ऑन रोड प्राइस मिल जाएगी। तो प्राइस काफी कम है, तो इसमें Features भी आपको बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलेंगे। चलिए Features पे नजर डालते हैं। तो सबसे पहले आप इसका यहाँ पे ब्रेक देख लीजिए। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलता है, दो सौ चालीस एम एम डिस्क की साइज देखने को मिल जाएगी और सिंगल ए बी एस का सपोर्ट भी आपको इस बाइक में मिल जाता है। फ्रंट के टायर अस्सी बाई हंड्रेड के अठारह इंच के ट्यूबलेस टायर आपको मिल जाते हैं ब्लैक कलर के एलॉय व्हील के साथ में, तो इसको स्पोर्टी लुक भी प्रोवाइड करता है। फेंडर पे आपको ए बी एस की ब्रांडिंग भी स्टिकरिंग में मिल जाएगी और सस्पेंशन के साइड में आपको साइड रिफ्लेक्टर मिल जाता है। फ्रंट का सस्पेंशन हमेशा की तरह आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है। सस्पेंशन क्वालिटी काफी बेहतर है। फ्रंट से लुक देखेंगे तो कुछ इस तरह का लुक मिलेगा। हेडलैम्प के साइड में आपको मैट फिनिश मिल जाता है और यहाँ आगे के साइड फ्रंट में आपको क्रोम डक्ट काउल भी देखने को मिल जाता है। स्पोर्टी लुक इसको प्रोवाइड करता है। होंडा की ब्रांडिंग ऊपर मिल जाती है स्टिकरिंग में, नीचे आपको पैंतीस बाय पैंतीस वाट का हेलोजन बल्ब मिल जाता है, यानी एल ई डी की सुविधा अभी तक आपको नहीं मिलेगी। इंडिकेटर रेगुलर डिजाइन के बल्ब वाले इंडिकेटर आपको मिल जाते हैं। फ्रंट से जो लुक है आपको कैसा लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ मिरर देखेंगे तो मिरर थोड़े से बदले गए हैं, मिरर की डिजाइन थोड़ी सी चेंज की गई है। यहाँ पीछे आपको कार्बन फाइबर जैसा लुक मिलता है, बट गौर कर लीजिएगा ये कार्बन फाइबर नहीं है, ग्रिप जैसी संरचना इसमें बनाई गई है। लेफ्ट हैंडल बार पे यहाँ पे passing switch, low beam, high beam, side indicator switch और हॉर्न स्विच आपको मिल जाएगा। स्विचिंग क्वालिटी काफी बेहतर रखी गई है। राइट हैंडल बार पे engine kill on off switch के साथ पावर सेल्फ स्टार्ट स्विच मिलेगा। सिंगल ट्यूबलर हैंडल बार आपको मिल जाता है स्टेनलेस स्टील में। और अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखेंगे तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में यहाँ पे आपको थ्री राउंड सर्कल में फुल एनालॉग मीटर कंसोल देखने को मिलता है। डिजिटल मीटर कंसोल इसमें आपको नहीं मिलता है। सेमी डिजिटल मीटर कंसोल भी आपको नहीं मिलेगा। फुल एनालॉग मीटर कंसोल देखने को मिलेगा, जिसमें आपको आर पी एम मीटर, स्पीडोमीटर और स्पीडोमीटर के अंदर में ही आपको ओडोमीटर मिल जाएगा और उसके राइट साइड में आपको फ्यूल मीटर मिल जाता है और फ्यूल मीटर में इंडिकेटर्स आपको मिल जाते हैं, engine malfunction light, neutral indicator, high beam indicator और साइड इंडिकेटर, ये इंडिकेटर्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं। फुल एनालॉग मीटर कंसोल इसमें आपको देखने को मिलेगा। बट मीटर कंसोल के जो किनारे की बॉडी है यहाँ पे आप देख लीजिए, जो वाइजर से सटा हुआ इसका फ्रेम है वो थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा कर्व डिजाइन भी अब देखने को मिलने वाली है, तो ये मुझे काफी सही लगा।
स्टेनलेस स्टील के हैंडल बार आपको मिल जाएंगे। और टैंक देखेंगे तो टैंक पे आपको ग्रे फिनिश देखने को मिलेगा। ई ट्वेंटी की बैचिंग भी देख लीजिए, श्योर हो जाइएगा latest O B D two model है तो एथेनॉल मिक्स वाला पेट्रोल इसमें डलवाना पड़ेगा। मैट ग्रे फिनिश में आपको टैंक इसका मिल जाएगा, जिसकी कैपेसिटी आपको थर्टीन लीटर की देखने को मिलेगी। टैंक के साइड में होंडा की ब्रांडिंग और होंडा का जो लोगो है वो आपको three D embossed chrome finish के साथ देखने को मिलेगा। विंग का निशान आपको मिल जाता है यहाँ पे थ्री डी एम्बल्ड में। और कंप्लीट प्रोग्राम डिफाई सिस्टम है तो फ्यूल इफिशियंसी भी आपकी काफी बेहतर हो जाती है। और Mileage सबसे बड़ा सवाल होता है कि इसका जो Mileage है वो कितना है। गौर कर लीजिएगा, अगर आप इस बाइक से एक अच्छी राइड करते हैं तो इस बाइक से आप पचपन तक का Mileage आसानी से ले पाएंगे। डायमंड टाइप का यहाँ पे आपको फ्रेम देखने को मिल जाएगा। और इंजन की बात करें तो एक सौ बासठ पॉइंट सात एक सीसी का four stroke single cylinder air cooled B S six phase two engine इसमें आपको मिल जाएगा। नौ पॉइंट नौ किलोवाट की मैक्स पावर मिल जाएगी seven thousand five hundred R P M पे और चौदह पॉइंट पाँच आठ न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क मिल जाएगा पाँच हज़ार पाँच सौ आरपीएम पे। पावर और टॉर्क काफी बेहतर है, पावर और टॉर्क से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। होंडा इको टेक्नोलॉजी का इंजन इसमें आपको मिलता है और साइलेंट स्टार्ट विथ ए सी जी भी इसमें आपको मिल जाता है। इंजन काफी रिडिफाइन है और काफी स्मूथ आपको इंजन देखने को मिलेगा। इसमें आपको होंडा ई एस पी टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाती है। ट्रांसमिशन में आपको पांच गियर देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे जो गियर लीवर है वो आपको स्पोर्टी गियर लीवर देखने को मिलता है, यानी टू साइडेड वाला गियर आपको इसमें नहीं मिलेगा, सिंगल साइडेड वाला गियर मिल जाता है। तो ये लुक को भी काफी इनहेंस करता है, स्टेबिलिटी भी अच्छी प्रोवाइड करता है। साइड स्टैंड में आपको side stand engine cut off system भी मिलेगा। साइड पैनल पे यहाँ पे देखेंगे तो क्रोम डक्ट काउल आपको मिल जाएगा और मोनो सस्पेंशन की ब्रांडिंग स्टिकरिंग में आपको मिल जाती है। नीचे साइड थोड़ी सी ग्रिल जैसी संरचना भी आपको साइड पैनल पे मिल जाएगी। सीट कंफर्ट देखेंगे तो सीट कंफर्ट आपको सिंगल सीट देखने को मिलती है, कंफर्ट काफी बेहतर मिलेगा, कंफर्टेबल सीट इसमें प्रोवाइड की गई है। सीट की चौड़ाई और लंबाई भी आपको काफी बेहतर देखने को मिलेगी। सीट काउल पे यूनिकॉर्न की ब्रांडिंग आपको स्टिकरिंग में देखने को मिलेगी, क्रोम फिनिश के साथ काफी खूबसूरत लगता है। और आगे आपको बॉडी कलर से मैच करता हुआ एक ग्रैब रील भी देखने को मिल जाएगा। साड़ी गार्ड और लेडीज फुटरेस्ट इसमें आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिलेंगे, बाहर से लगवाने की जरूरत नहीं है। रियर का जो टेल लाइट है वो आपको रेगुलर डिजाइन का टेल लाइट देखने को मिलेगा। एक रेगुलर डिजाइन का इसका टेल लाइट मिलता है, काफी खूबसूरत लगता है। और रियर के इंडिकेटर भी आपको रेगुलर डिजाइन के बल्ब वाले इंडिकेटर मिलते हैं। रियर का ब्रेक देखेंगे तो रियर में आपको डिस्क नहीं मिलता है, रियर में आपको एक सौ तीस एम एम का ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा। सिंगल डिस्क का ही ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिलेगा। रियर का जो टायर है वो हंड्रेड बाई नाइन्टी का अठारह इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेगा, तो पीछे वाले टायर की चौड़ाई भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी। बॉक्स टाइप का स्विंग आर्म भी इसमें आपको मिल जाता है और ब्लैक कलर का एग्जॉस्ट मिल जाता है जिसमें मफलर कवर भी आपको मिलता है और शू प्रोटेक्टर भी इसमें आपको मिल जाता है। यहाँ पे मोनोशॉक सस्पेंशन देख लीजिए, इसमें मोनोशॉक सस्पेंशन इंस्टॉल किया गया है। सस्पेंशन क्वालिटी काफी बेहतर है और अच्छी चीज ये है कि इसमें आपको किक भी देखने को मिलता है, तो इनकेस बैटरी डाउन होने पे आप किक से भी इसे स्टार्ट करके ऑपरेट कर पाएंगे। तो कैसी लगी बाइक और कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को thank you, नमस्ते, जय हिंद।